नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कनिका अरोरा और आप देख रहे हैं दन्यूस 15 तुदेश के प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद सत्र के दौरान संसदों की गैर हाजरी पर सक्त रुख अक्तियार करते हुए नजर आये हैं बीजेपी संसदी दल की बैठक में संसदों की गैर हाजरी पर पीम ने कहा कि सदन में सभी संसदों को रहना होगा चाहे कोई बिल हो या ना हो पर सभी संसदों की हाजरी जरूरी है पीम ने नाराजगी जटाते हुए संसदों को सक्तित से आदेश देते हुए कहा कि संसद अपने में परिवर्तन लाए नहीं तो समय के साथ अपने आप परिवर्तन हो जाएगा पीम का ये सक्त रुक ऐसे सामने आया है जब संसत के शीत कालिन सत्र में विपक्ष एक जोटता दिखाते हुए सरकार पर लगातार निशाना साथ रहा है विपक्ष की और से नागालेंड फाइरिंग और सांसतों के निलम्मन सहित में मुद्दो पर सरकार को जम कर घेरा जा रहा है गौटलब है कि इस से पहले संसत के मौनसुन सेशन के दौरान भी राजसभा में बीज़ेपी सांसतों की गैर हाज़री के मसले पर पीम ने नाराज़गी जताई थी सूत्रों ने ये जवानकारी दी है कि मौनसुन सत्र के दौरान उच्छ सदन में बिलबारच पूटे समय कई सांसत मौजूद नहीं थी इसे लेकर पीम ने सकत रुक अपनाया था यही नहीं उन्होंने संसद्य दल की बैठक में राजसभा से गैर मौजूद रहे सांसतों के नाम भी मागे थी